जिस तरीके से Sushant Singh Rajput Case के अंदर पहले मुंबई पुलिस के ऊपर सवाल उठाए गए थे, अब इसी तरीके से CBI की जांच के ऊपर भी सवाल उठाए जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारे हफ्ते बीत गए हैं लेकिन अभी तक CBI के द्वारा किसी भी तरह का कोई भी स्टेटमेंट है वो नहीं आया है। और यहाँ तक कि अभी तक हमें ये भी नहीं पता चला है CBI के थ्रू क्या Sushant Singh Rajput की हत्या हुई है या फिर उन्होंने आत्महत्या की, क्योंकि यहाँ पे अभी तक कोई भी स्टेटमेंट नहीं आया, तो इसको लेकर अब CBI के ऊपर सवाल उठाए जा रहे हैं। तो अब लोगों के मन में कुछ ऐसे कॉमन से सवाल हैं जिनके मैं आपको जवाब बताने वाला हूँ। और यहाँ पे ये भी बात करें कि आखिरकार Sushant Singh Rajput के केस के लेकर जो विसरा रिपोर्ट है और जो आगे जांच वो आगे क्यों नहीं बढ़ रही है, तो ये सारे सवालों के जवाब देने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे हम बात करते हैं कि आखिरकार लोगों के मन में क्या कुछ सवाल चल रहे हैं। सबसे पहला सवाल, क्या CBI Sushant Singh Rajput के केस की लीपापोती कर रही है? और दूसरे यहाँ पे बड़ा सवाल है, जिस तरीके से लगातार ये कहा जा रहा है कि किसी बड़े नेता का नाम आ रहा है Sushant Singh Rajput Case के अंदर, तो क्या CBI उस बड़े नेता को बचाने की कोशिश कर रही है? और एक और सवाल जहाँ पे हम सभी को पता है, जिस तरीके से किसी भी बड़े नेता का नाम या फिर बड़े पैसे वाले आदमी का नाम आता है किसी भी केस के अंदर, तो उसको पैसे देकर रफा दफा कर दिया जाता है। तो क्या CBI के द्वारा Sushant Singh Rajput के केस को भी रफा दफा कर दिया जाएगा? ऐसे न जाने कितने सारे सवाल जो लोगों के मन में चल रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे हम बात करते हैं, जैसे कि लगातार ये कहा जा रहा है क्या CBI Sushant Singh Rajput Case की लीपापोती करी, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों के मन में ये सवाल चल रहे हैं। तो यार मेरे ख्याल से ऐसा सोचना सही नहीं होगा, क्योंकि अभी तक CBI के द्वारा कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया, तो हम ये भी तो नहीं कह सकते कि CBI ने ये कह दिया है कि Sushant Singh Rajput ने आत्महत्या की, ऐसा तो नहीं है ना। अभी तक फाइनल रिपोर्ट आनी बाकी है और Sushant Singh Rajput Case को लेकर CBI अपनी फाइनल रिपोर्ट ज़रूर देगी, तो उसके बाद हम कुछ जो है कह सकते हैं। तो ऐसे में ये कहना तो बिल्कुल गलत होगा। और यहाँ पे अब ये बड़े बात है कि क्या किसी बड़े नेता का नाम आ रहा है उसको बचाने की CBI कोशिश कर रही है। अब देखिए यहाँ पे मतलब हम ऐसा कोई ऑफिशियली तो कुछ भी नहीं आया और ना ही हम कह सकते हैं कि किसी बड़े नेता का नाम आ रहा है तो CBI उसको बचाने की कोशिश कर रही है, क्योंकि यहाँ पे जो अभी तक कोई भी स्टेटमेंट नहीं आया है, तो ऐसे सवाल उठ उठ जाए तो वो लाजमी भी है, क्योंकि कुछ ना कुछ तो इतने सारे हफ्ते बीत गए हैं, तो आखिरकार अभी तक CBI कोई भी स्टेटमेंट क्यों नहीं दे रही है, ये वाकई में सवाल उठता है। और Sushant Singh Rajput के परिवार है वो भी बहुत ज़्यादा चिंतित है कि आखिरकार अभी तक CBI वो मतलब एक्शन में क्यों नहीं आ रही और जो ड्रग्स केस है उसको बहुत ज़्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है। और Sushant Singh Rajput Case को एक तरह से देखें तो न्यूज़ के अंदर भी बहुत ही कम ऐसी इन्फॉर्मेशन आती है, हर तरह से ड्रग्स, deepika पादुकोण या फिर सारा अली खान, shradhha kapoor, इन्हीं की बातें की जा रही है। तो ऐसे में बड़े नेता का बचाने के लिए ये सब किया जा रहा है, अभी तक हम ऐसा कुछ भी दावा नहीं कर रहे हैं। आगे देखते हैं क्या कुछ आता है। जब भी CBI अपना स्टेटमेंट देंगी उसके बाद में काफ़ी सारी जो चीज़ें वो क्लियर हो जाएंगी।
तो अब यहाँ पे एक और बड़ा सवाल है, क्या पैसे देकर रफा दफा कर दिया जाएगा इस केस को? देखिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। अब यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे जो एम्स की रिपोर्ट है उसको भी आने में बहुत ज़्यादा देरी हो गई, तो आखिरकार इसकी वजह है क्या, क्यों इतनी देरी हो रही है CBI के द्वारा Sushant Singh Rajput की जो एम्स रिपोर्ट है उसको यहाँ पे बताने का कि आखिरकार क्या कुछ हुआ था Sushant Singh Rajput के साथ में। अब मेरे ख्याल से ना इस केस को रफा दफा तो नहीं किया जा सकता, क्योंकि यहाँ पे इस केस के ऊपर पूरे भारत की निगाहें हैं, पल पल की अपडेट दी जाती है यहाँ पे कि Sushant Singh Rajput Case के अंदर क्या कुछ हुआ, CBI अभी क्या करे। हालांकि CBI के द्वारा कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आ रहा है, लेकिन अभी CBI क्या कर रही है इसके बारे में हर तरीके से इन्फॉर्मेशन आ ही जाती है। लेकिन यहाँ पे सवाल ये उठता है कि आखिरकार एम्स की रिपोर्ट है वो क्यों नहीं आ रही, इतने सारे दिन हो गए लेकिन अभी तक रिपोर्ट नहीं आ रही है। तो यहाँ पे ना ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे CBI है वो बिल्कुल श्योर होना चाहती है कि जो रिपोर्ट आई है उनको जो चीज़ मिली है या फिर जो मर्डर है या फिर सुसाइड है, तो जो कोई भी चीज़ उस रिपोर्ट के अंदर आई है तो उसको हर तरीके से यहाँ पे मतलब उसको प्रमाणित करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। क्योंकि यहाँ पे नॉर्मली ऐसे आप किसी को रिपोर्ट दे दोगे तो मतलब वो एक तरह से लोगों को भरोसा भी नहीं होगा, क्योंकि अगर यहाँ पे कहते हैं आत्महत्या की है की है तो फिर ये जो रिपोर्ट आएगी तो उसको भी तो उनको बताना पड़ेगा ना, या फिर कहेंगे हत्या है, ठीक है। तो यहाँ पे जब कोर्ट के अंदर लेके जाएंगे तो हम सभी को पता है जो satish maneshinde जो कि भारत के सबसे महंगे वकील हैं, तो वो तो हर तक से यही कोशिश करेंगे कि Sushant Singh Rajput ने आत्महत्या की, वो तो हत्या के एंगल पे नहीं आएंगे ना, या फिर कहें दो मतलब उनके जो क्लाइंट है रिया चक्रवर्ती उनको बचाने की कोशिश करेंगे। अगर यहाँ पे जो CBI की टीम है वो कहती है कि रिपोर्ट के द्वारा कि सुशांत, अगर उसके अंदर कुछ भी यहाँ पे फॉल्ट आ जाता है थोड़ा बहुत भी, तो यहाँ पे उस केस को एक तरह से देखें तो बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए क्या हो जाता है कि कोई भी रिपोर्ट दे जो एम्स के द्वारा CBI को मिलेगी तो उसको है ना hundred and one percent sure होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो इसलिए ना फॉरेंसिक जितने भी जो डिपार्टमेंट है इंडिया के अंदर तरह तरह के अलग अलग तरह के जितने भी ब्रांचेस वगैरह, उन सभी से उन सभी जो ब्रांचेस से CBI को एक बार श्योर होना पड़ेगा कि आखिरकार वो जो रिपोर्ट पेश करने वाले हैं कोर्ट के अंदर वो क्या आ, मतलब परफेक्ट है, हंड्रेड परसेंट सही है। उसके ऊपर तरह तरह के डॉक्टरों ने मतलब जो जांच की उसके बाद में ही रिपोर्ट तैयार की गई है। और यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल मैंने आपको पहले भी बताया कि इस केस के ऊपर भारत के सभी लोगों की निगाहें हैं, इसलिए इस केस को रफा दफा तो नहीं किया जा सकता। सो गाइस आप क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएगा। वीडियो पसंद वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको अगली वीडियो की अपडेट भी टाइम से मिलती रहे।